हेलो बच्चों, स्वागत करता हूं आप सबको। तो यहाँ पे हम बात करने वाले हैं आपका चैप्टर नंबर टू को डिस्कस करेंगे। जो प्रश्नावली डिस्कस कर रहे थे उसी को हम कंटिन्यू करेंगे यहाँ पे, ठीक है। सो कुछ प्रश्न यहाँ पे लिया गया है, उस प्रश्न को सॉल्व करेंगे और आपको इस प्रश्न के साथ में आंसर को नीचे में लिखना है और इसको आपके कॉपी में रखना है, ठीक है। सो पहला प्रश्न को देखिए, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो जिससे 35, 40 और 50 को भाग करने पर शेष नहीं बचता। मतलब ऐसा संख्या खोजिए जिससे अगर हम 35, 40 और 50 को भाग करते हैं तो कोई शेष शेष नहीं बचता है, ठीक है। फिर से एक बार समझा देता हूं, सबसे ज्यादा जरूरी होता है कि हमको प्रश्न को समझना, ठीक है। आपको अगर प्रश्न समझ में आ गया तो आंसर अपने आप से आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो जिससे 35, 40 और 50 को भाग करने पर शेष नहीं बचता। तो ऐसा संख्या खोजिए जिससे अगर हम इस संख्या को भाग करते हैं तो कोई शेष नहीं बचता है, ठीक है। तो आपको क्या मांग रहा है यहाँ पे, यहाँ पे आपको मसा निकालना पड़ेगा। किसका, जो संख्या दिया गया है इस संख्या का मसा निकालेंगे तो आपका आंसर बन जाएगा, ठीक है। सो क्या संख्या होगा, जैसे हमारे पास में क्या है 35 है, दिख रहा होगा, इसका उत्तर यहाँ पे मैं लिख रहा हूं, ठीक है। इसको प्रश्न लिखना है और आपको उत्तर भी लिखना है, उत्तर इधर में लिखना है, ठीक है। 35, 40 और 50 है, ठीक है। तो इसका हम क्या करेंगे, मसा निकालेंगे। तो आप देखिए कौन सा संख्या से तीनों संख्या को भाग जाता है, तो वो चीज खोजना है आपको। क्या दो से तीनों संख्या को भाग जाता है? सबसे छोटा से स्टार्ट करिए कि तीनों संख्या को भाग जाने वाला संख्या को खोजिए। कौन सा संख्या से तीनों संख्या को हम भाग कर सकते हैं? दो से नहीं कर सकते क्योंकि 35 को दो से नहीं कर पाएंगे। तीन से चेक करिए, तीन से तीन से भी हम सबको भाग नहीं कर पाएंगे, ठीक है, भाग नहीं जाएगा। चार से चेक करिए, इसको चार से भाग जाता है लेकिन ये दोनों संख्या को चार से भाग नहीं जाता है। तो अब देखेंगे पांच से, क्या पांच से सबको भाग जाएगा? यस, पांच से भाग जाएगा, ठीक है। पांच यहाँ पे हमने लिख दिया, पांच से इसको भाग दिया तो सात बार गया, पांच से इसको भाग दिया तो आठ बार गया, आठ आठ पंचे चालीस, इसको कितना बार गया, दस बार गया, ठीक है। सो अब दूसरा संख्या ऐसा खोजिए जिससे कि तीनों संख्या को भाग जाता हो, मतलब कॉमन संख्या, एक ही संख्या होना चाहिए जो तीनों संख्या को भाग जाता हो, ठीक है। तो तीनों संख्या को भाग जाने वाला संख्या कोई भी नहीं है क्योंकि ये ऑड नंबर है, ये इवेन नंबर, इवेन नंबर, तो तीनों को एक ही संख्या से भाग नहीं जाएगा, कोई भी संख्या नहीं है। देखिए दो से भी इसको भाग जाएगा, इसको भाग जाएगा, लेकिन इसको दो से भाग नहीं जा रहा है। तीन से किसी को भाग नहीं जा रहा है, चार से इसको भाग जा रहा है, पांच से इसको भाग जा रहा है, लेकिन इसको इसको भाग नहीं जा रहा है। तो हमारे पास में मसा क्या हो गया, मसा, हमको मसा निकालना था पहले, मसा बराबर पांच, कितना पांच, ये जो संख्या हो गया वो मसा हो गया। तो हम आपको क्या लिखेंगे सबसे, तो इसीलिए सबसे जो आपको क्या है, सबसे बड़ी संख्या जो है, सबसे बड़ी संख्या, ओके, सो वो हो गया पांच, सबसे बड़ी संख्या है पांच। ओके, और भी लाइन आप लिख सकते हो, कैसे आगे वाला लाइन लिखना है, जिससे पचास, जिससे है पांच, जिससे आप लिख दीजिए पूरा। ओके, तब आपका क्लियर हो जाएगा आंसर, जिससे थर्टी फाइव, फोर्टी और फिफ्टी को भाग देने से, भाग करने पर, ओके, करने पर शेष नहीं बचता, शेष नहीं बचता। ठीक है, इस प्रकार से आप लिख दीजिए शेष नहीं बचता या नहीं रहता होगा। देखिए, तो आपको क्या करना है, इस प्रश्न में हमको मसा निकालना था, तो हमने मसा निकाल दिया। मसा इस प्रकार से भी निकालते हैं ना, मैंने आपको बताया था इस प्रकार से मसा निकालने वाला। तो मसा हो गया पांच, तो सबसे बड़ी संख्या है पांच, जिससे पैंतीस, चालीस और पचास को भाग करने पर शेष नहीं बचता। तो इस प्रकार से आप इस प्रश्न को कर लेंगे। कौन सा नंबर प्रश्न था? प्रश्न नंबर चार का हमने यहाँ पे उत्तर किया। ओके, ये चार नंबर का उत्तर था। ठीक है, आप इसको वीडियो को पॉज कर दीजिए और इसको लिख लीजिएगा आपके कॉपी में कि हम इसको कैसे करते हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएंगे। इसको मिटा देता हूं, नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखेंगे। इसको मिटाने के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है सिक्स नंबर क्वेश्चन। देखिए आपका प्रश्नावली का सिक्स नंबर क्वेश्चन, एक शिक्षक को 66, कितना 66, छियासठ केले और 110 आम दिए गए। अधिकतम कितने बच्चों में फलों को बराबर बांटा जा सकता है? अधिकतर कितने बच्चों में फलों को बराबर बांटा जा सकता है? तो इसमें भी आपको क्या करना है, इसमें भी आपको क्या करना है, इसका मसा निकालना है। तो मसा जो मसा आएगा, इसका जो महत्तम समापवर्तक आएगा जो है उसी वही क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, ये कितना नंबर प्रश्न है, छह नंबर प्रश्न को आप उत्तर कैसे लिखोगे, उत्तर जो है, उत्तर क्या लिखोगे, आपको पहले मसा निकालना है 66 और 110 का। तो मसा निकालना मैंने पहले भी बोला था, वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो मसा निकालने वाला वीडियो को देख लीजिएगा। अब देखिए ऐसा कॉमन संख्या खोजिए दोनों को भाग जाता हो। दोनों को भाग जाने वाला संख्या क्या है, दो से जाता है। छोटा संख्या स्टार्ट करना है दो से, इसको तीन बार गया, इसको तीन बार, तैतीस, यस थर्टी थ्री हो गया, इसको क्या हो जाएगा फिफ्टी फाइव हो गया। ठीक है, दो से हमने भाग किया। अब ऐसा संख्या खोजिए दोनों संख्या को भाग जाना पड़ेगा, थर्टी थ्री को भी भाग जाएगा और फोर्टी फाइव, फिफ्टी फाइव को भी भाग जाएगा। कौन सा ऐसा संख्या है, वो है ग्यारह। कौन सा है, ग्यारह। तो ये आ जाएगा, कितना बार आ जाएगा, इसका आ जाएगा तीन बार, इसका आ जाएगा पांच बार। तो हमने कौन कौन सा संख्या से भाग दिया, हमने भाग दिया ऊपर का दो संख्या से, मसा बराबर कितना हो जाएगा दो गुणे ग्यारह। ये दोनों संख्या से भाग दिया कि नहीं दिया, तो दो गुणे ग्यारह हमारा हो जाएगा मसा, तो कितना हो गया बाईस।
ओके, इसलिए हमारे पास क्या आंसर हो गया? ओके, सो बाईस बच्चों में फलों को बराबर बांटा जा सकता है। कितना बच्चों में? बाईस बच्चों में, बाईस बच्चों में फलों को बराबर बांटा जा सकता है, आ, बराबर बांटा जा सकता है। ठीक है, मुझे लगता है आपको समझ में आ गया होगा, जा सकता है। तो आपको मसा निकालना था, ठीक है, आपने क्या कर दिया, देखिए जो संख्या दिया गया था उसका मसा निकाल दिया। सो 22 बच्चों में फलों को बराबर बांटा जा सकता है, तो मसा जो आएगा वही उसका उत्तर हो जाएगा। तो हमने क्या कर दिया, 22 बच्चों में फलों को बराबर बांटा जा सकता है। इस तरह से हमने इस प्रश्न को कर दिया। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न को हमारे पास में है, नेक्स्ट प्रश्न को हम देखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न क्या है, सात नंबर प्रश्न, एक कक्षा में, कक्षा के, एक कक्षा के छात्रों को 10 या 15 या 20 के समूह में पंक्ति बनाकर बैठाने पर कोई छात्र नहीं बचता, तब उस कक्षा में कितने छात्र हो सकते हैं ज्ञात करो। तो आपको देखिए, अगर 10 का समूह बनाते हैं या फिर 15 का समूह बनाते हैं या फिर 20 का समूह बनाते हैं तो एक भी छात्र नहीं बचता है, मतलब समूह में आ ही जाते हैं। अगर मान लीजिए कुछ समूह बना दिया 10 का, तो सारे बच्चे 10 10 के समूह में हो जाते हैं, आ जाते हैं। तो आपको बताना है तो उस कक्षा में कुल कितना छात्र हो सकते हैं, ठीक है, ज्ञात करने के लिए बोला है। ओके, छात्र हो सकते हैं ज्ञात करें। तो इसको मिटाता हूं। तो सात नंबर प्रश्न में आपको आएंगे, सात नंबर प्रश्न में आपको इसको करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सात नंबर प्रश्न में आपको उसका लसा निकालना पड़ेगा। किसका, 10, 15 और 20 का। अगर आप लसा निकालोगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है, 10, 15 और 20 का, ठीक। तो 10, 15 और 20, तो लसा निकालोगे, लसा। अब देखिए इसको लसा निकालने और मसा निकालने का मेथड थोड़ा सा अलग था। ओके, इसको हम 2 से भाग देंगे, सबसे छोटा संख्या ये 5 हो गया, ये 15 को भाग नहीं जाएगा, 15, ये 10 हो गया, ठीक है। अब, अब दूसरा संख्या क्या है, दूसरी छोटी संख्या क्या है, 3 से हम भाग कर सकते थे, लेकिन सबको भाग करने वाला 5 है, तो मैं 5 से भाग कर देता हूँ। ये 1 हो गया, ये 3 हो गया, ये कितना हो गया, 2 हो गया, ठीक है। अब हमारे पास जो भी संख्या आया है सब ये क्या है, हाँ, अभाज्य संख्या है, तो इसका लसा क्या हो जाएगा, लसा में मैंने क्या बोला था, सबको गुणा करना है, दो गुणे पाँच गुणे तीन गुणे दो, तो एक को गुणा नहीं किया, सबको गुणा कर दिया हमने, कितना हुआ, ये दोनों को गुणा किया 10 हो गया, दस को दस को तीन से गुणा किया तीस हो गया, तीस को दो से गुणा किया सिक्सटी हो गया, तो लसा बराबर हमारा कितना आ जाएगा, सिक्सटी आ गया। तो आपको क्या बोलना है, पंक्ति कितने के पंक्ति होना चाहिए, तो कितने छात्र होंगे, तो कक्षा में कुल कितना छात्र हैं, कक्षा में, कक्षा में देखिए लसा निकाल दिया, कक्षा में आ, कितने छात्र है, कक्षा में साठ छात्र है, छात्र हो सकते हैं। ओके, हो सकते हैं, आपको हो सकते हैं दिया तो इसलिए हो सकते हैं, ठीक है। कक्षा में कितना छात्र हो सकते हैं, 60 छात्र हो सकते हैं। जो हमने लसा निकाला वही इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। सो जैसे लसा और मसा का जो एप्लीकेशन था, लसा और मसा हमने जो सीखा था उसको हम कहाँ यूज करेंगे, तो इस प्रकार के प्रश्न में हम लसा और मसा इस्तेमाल करके हम इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो ये तीन प्रश्न को आप अपनी कॉपी में लिखना है और जो भी आपको डाउट होगा आप मुझे, अ, क्या करना है, व्हाट्सएप करना। अगर आपको व्हाट्सएप नंबर नहीं पता है तो फिर से एक बार लिख देता हूं बेटा, व्हाट्सएप नंबर आपको नहीं पता है क्योंकि बहुत सारे बच्चे कुछ भी कमेंट नहीं कर रहे, कुछ भी आपको, अ, क्वेश्चनिंग नहीं कर रहे। अगर आप क्वेश्चन नहीं पूछते हो तो इसका मतलब सीखने का जो प्रोसेस है ना तो स्मूथली नहीं जाएगा। ओके, जिस दिन आप क्वेश्चन पूछना शुरू करोगे तो आपका सीखने का तरीका भी, ओके, नंबर लिख दे रहा हूँ nine one zero one, sorry nine one zero one four nine three four six two. तो इस नंबर पे आप व्हाट्सएप कर दीजिए, अगर जो भी प्रश्न आपको डाउट लगता है तो इस नंबर पे आपको व्हाट्सएप कर दीजिए, मैं उसको समझा दूंगा, ठीक है। सो आशा करता हूं आज का ये टॉपिक आपको समझ में आया होगा। अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching, God bless you.